बर्नानाम अर्च संगानाम रसानाम चंद साम्पी मंगिलानाम चेकरतारों बंदे बानी बिनाय खुप अक्चरों अर्च संगों रक्चों छंदों मंगनों को करने वाली सरस्वती जी और गनेज जी की मैं बारंबार बंदना करता हूँ भावानी संकरों बंदे सिर्दा विश्वास रूपे पाउं भाव्या विनाने पच्चनती सिर्दा समंता सत्मे इस्रम सर्दा और विश्वास के सरूप स्री पार्वती जी और स्री सग्कर जी को मैं बारंबार बंदना करता हूँ जिनके बिना सिद्जन अपने अंतकरन में सिथित इस्वर को नहीं देख सकते बंदे बोध मयम नित्यम गुरूं संकर रूपे निम्प यमा स्रतो ही भक्रुसपी चंद्रहा सरवत्र बंदते ज्यान में नित्यम संकर रूपी गुरू की मैं बंदना करता हूँ जिनके आश्कित होने से ही तेड़ा चंद्रमावी सरवत्र बंदत होता है सीता राम गुन ग्राम कुन्यारन्य भिहारिनों बंदे बुसुद विज्ञानों कभी स्कपी स्रहों सीता राम जी के गुन रूपी पवित्र मन में बिहार करने वाले बिसुद विज्ञान संपन कभी स्वर वाल्मिकी जी और कभी स्री हनमान जी की मैं बंदना करता हूँ उदव सित संगार कारनी कले सेहन सवेश करी सीताम नत्रसुम राम बल्लवान उत्पत्ति सित्ति पालन और संगार करने वाली कले सु को हरने वाली तथा संपूर्न कल्यागुदों को करने वाली स्री रामचंदर जी की प्रियत्माः स्री सीता जी को मैं बारं बार नमस्कार करता हूँ जिनकी वाया कि वश्बूत संपोन विष्प भ्रहं पादी देवता और असुर्भ हैं जिनकी सत्ता से रस्सी में ब्रह्म की बातिय सारा दिर्ष से जगत सत्ते ही हमें पृतीत होता है और जिनके केवल चरन ही भगसागर से तरने की इच्छा करने वालों के लिए एक मात्रिनों का है उन समस्त कारणों से सब कारणों के कारण और सबसे स्रिष्ट राम कहाने वाले भगवान हरी की में बारम बार बंदना करता हूँ पुलीसिया वले रामी चंद्र जी कीज़े नाना प्रान निगामं सम्मतं यदे रामाइने निगनती कब्च तेंतिस्पी सवंता हा सुकाय तुल्सी रगुनात गाता भासा निवन्वती मंजुल मात नूतिया अनेक प्रान बेद और तंतर सास्तर से सम्मत तता जो रामाइन में बरनित है और कुछ अनंतर से भी उपलग श्री रगुनात जी के कथा को तुल्सी दास अपने अंत कर्ण में सुक के लिए अत्यंत मनुहर वासा रचना में बिस्रित करता हूँ जो सुम्रत सिद्य होई गन नायक करीबर वदन करहु अनुग्रय सोई हो दिरा से सुब बन सदन जिने समरन करने से सब कार्य सिद्ध होते हैं जो गनों की स्वामी और सुन्दर हाती के मुकवाले हैं वेही बुद्धी रासी और सुब गुनों के धाम सी गनेश जी को मुझ पर कृपा करें मुक्व होई बाचल पंगु चड़ ही गिरवर गेहन जासु क्रपासो दयाले द्रवहू सकल कल मल द्हेन जिनकी क्रपासे गुंगा बहुत सुन्दर बोलने वाला हो जाता है और लंगडा लूला द्रवं पहाड पर चड़ जाता है वो कल्यों के सब पापों को जला डानने वाले द्यालू वग्वान मुझ पर कृपा करें मुझ पर द्या करें नील सो रुहे स्यामी तरुन अरुन बारिज नेन करहुं सो समम्म और धामी सदां चीरे सागरे सेन जो नील कमल के समान स्याम बरन है पूर्ण खिले हुए लाल कमल के समान जिनके नेत्र हैं और जो सदां चीरे सागर में सेन करते हैं वो भगवान नारान मेरे हृदे में नवास करें कुंद इंदू सम दे उमार मन करूना एन जाही दिन पर नहे करूं करपा मरेदन मेन जिनके कुंद के पुस्प और चंद्रमा के समान गौर सरीर हैं जो पारवती जी के प्रियतम और दया के धाम हैं और जिनका दीनों पर सने है वो काम देव का मर्दन करने वाले संकर जी मुझ पर क्रपा करें मैं उन गुरू महराज के चरन कमनों की बंदना करता हूँ जो क्रपा के समंद्र और नर रूप में स्री हरी हैं और जिनके बचन महा महो रूपी घने अंदकार का नास करने के लिए सूर्य किर्णों के समू के समान है मैं गुरू महराज के चरन कमनों की रज की बंदना करता हूँ जो सुरूची सुन्दर स्वाद सुगंद तथा अनुरागी रस्य पूर्ण है वह अमरमूल संजीवनी जडी का सुन्दर चूर्ण है जो संपूर्ण भवरों के परिवार को नास करने वाले हैं सुकुईर्ती सम्मूतन विमल भिभूती मन्जोल मंगल मोद प्रिसूती जन मन मन्जो मुकर मले हरनी किये तुड़के गोन गन बस करनी वह रस्य कूर्ण पूर्ण वान प्रोस रूपी सिवजी के सरीर पर सोवित निर्मल भूती और सुन्दर कल्यान और आनन्द की जन्नी है भगत के मन रूपी सुन्दर दर्पन में मैल को दूर करने वाली और तिलक करने से गुन्हों के समू को बस में करने वाली है सिरी गुरुपद नक मन गन जोती सुमेरत देव्यद्रिष्टी है होती स्री गुरु महराज के चरन नक को जोती मनियों के प्रकास समान है जिसकी समरन करते ही हिर्द्य में दिव्यद्रिष्टी उत्पन हो जाती है वक्तों वह प्रकास अज्यान रूपी अंदकार का नास करने वाले हैं वह जिसके हिर्द्य आ जाता है उसके बड़े भाग हैं ओगर हमें बिमले बिलोचन ही के मिटई दोस दुख भव रजनी के सूजई राम चरत मन मानिक सपूत प्रगट जैजो जैई खानिक उसके हिर्द्य में आते हिर्द्य के निर्मिलने त्रभगतों खुल जाते हैं और संसार रूपी रात्री के दोस्त दोकमिट जाते हैं एव स्री राम चरत रूपी मनी और मानक्य गुप्त और प्रगट जहां जो जिस खान में है सब दखाई पढ़ने लगते हैं जता सुवन्यन अंज द्रग सादक सेद सुजान कोतक देकत सेल वन भूतल भूर निदान जैसे सिद्ध अनेकों नित्रों में लगाकर सादक सिद्ध और सुजान प्रवतो बनों और प्रत्वी के अंदर कोतक से ही बहुत सी खाने देखते हैं गुरू पद रज मृद मन्जोल अंजल नेने अमही द्रग दोस भिवन जन तैही करीब मल विबोक बिले चन भरनाउं रामी चरति भव मोचन श्री गुरू महराज के चर्णों के रज को मल और सुन्दर नेन अम्रित नेन हैं जो नेत्रों के दोसों को नास करने वाले हैं उस अन्यन से दिवेक रूपी नेत्रों को निरवल करके मैं संसार रूपी बंदन से चुड़ाने वाले श्री राम चरत्र का बर्नन करता हूँ बंदाओं प्रतम महिसों चरना मोहे जन संसे सब हरना सुजन समाज सकल गुन खानी करऊं प्रणाम इस पैमे सुवानी पहले प्रतमी के देवतार ब्रहम मनों के चरनों की बंदना करता हूँ जो अज्यान से उत्पन सब संद्यों को हरने वाले हैं फिर सब गुनों की खान संत समाज को प्रेम सहित सुन्दरवानी से प्रनाम करता हूँ बुली सिया बले रामें चादरी की जै बुली वाला जी महरा जी की जै बुली गजानन जी महरा जी की जै बुली अपने पने गुरु जी महरा जी की जै प्रीय राम सरनवां राभी 평 Amen आज से 16 अप्रेल तक स्री राम कताब का गायन स्री बालाजी मंदर वोडल पर स्री राम भक्त हनमाल सेवा समीती के द्वारा पंडित राजिस चंदर जी के बानी से राष्टे में सानती है तू भारत में जो करोना करोना रूपी देत्य आ गया उस देत्य का नास हो सभी राष्टे में सानती हो सभी प्रानियों का आनंद हो सभी प्रानियों वानंद की प्राप्ति हो इस कामना के साथ स्री बालाजी मंदर वोडल घरम पट्टी पर स्री राम कथा का आयुजन सोले अप्रेल तक लगातार किया जाएगा कोई भी बालाजी मंदर पर ना है बालाजी महराज के दर्सन भगतों के लिए इसलिए इस समय बंद है जो हमारे अस्पतालों में डोक्टर काम कर रहे हैं जो सपाई कर्मी काम कर रहे हैं जो भी समाजित के लिए काम कर रहे हैं वो सब साख्चात भगवान जी का रूप हैं इसलिए भगतों इस कथा का आनंद केवल यूट्यूब पर ले सकते हैं हमारा यूट्यूब है राजिस बालाजी या स्री बालाजी मंदर होडर एक बार पर से दो राता हूँ कोरोना बाइरस रूपी देत्य का नास हो सभी राष्टे में सानती हो इसी कामना के साथ इस कथा का आयोजन सोले अप्रेल तक किया जाएगा कोई भी भग बालाजी मंदर पर ना है केवल हमारे यूट्यूब पर राजिस बालाजी या स्री बालाजी मंदर होडर पर इस कथा का आनन्द उठाएं और हमारे जो डॉक्टर हैं दिन राथ 24 गंटे काम कर रहे हैं जो भी सपाई कर्मी जो भी काम कर रहे हैं सभी का सम्मान करें साख्चात वेही भगवान के रूप में इस समय प्रित्मी पर हैं और कहा भी गया है हनमान जी को अनंत सरीर का आसीरवाद है आज डॉक्टर के रूप में समझो कि हनमान जी स्वेम हमारी रक्षा के लिए खड़े उगए हैं रोजाना साड़े तीन चार वजे साड़े तीन से चार वजे के आसपास आप हमारे यूट्यूब राजिस वाला जी या स्री वाला जी मंदर हुडल पर राम कथा का आनंद ले सकते हैं और यह कता हमारे देश राष्टे सभी प्राणियों में सांती गवास हो आनंद हो इस देट्य रूपी करुनवार्स का नास हो इस कामना के साथ किया जा रहा है अधिक जानकारी के लिए हमारे मुबायल नंबर 95 664 47 पर संपर्क करें पर बोलता हूं 94 664 47 पर संपर्क करें आईए आगे कता में प्रवेश करते हैं सादू चरेते सुवे चरेते का पासू निरस बिसद गुन में फल जासु जो सही दुख परिचिद्र दुरावा बंदिनियें जेही जग जस पावा संतों का चरित्र कपास के चरित्र जीवन की समान सुग होता है जिसका फल नीरस बिसद और गुन में होता है कपास की डोड़ी नीरत होती है संत चरित्र भी विस्या सकती नहीं है इससे वह भी नीरस है कपास उजवल होता है संत काहदे भी अज्यान और पापरूपी अंदकार से रहीत होता है इसलिए वह विसद हैं और कपास में गुन तन्तु होते हैं इसी प्रकार संत का चरित्र भी सद गुनों का भंडार होता है इसलिए वह गुन में होता है जैसे कपास का धागा सूइं कियो हुए छेद गो अपना तन दे कर ढख देता है वक्तों अतवा कपास जैसे लोडे जाने काते जाने और बुने जाने का कश्ट सहकर भी बस्तर के रूप में परनित होकर दूसरों के गोपनिये सतानों को डखता है उसी प्रकार संत समय दुख सेकर दूसरों को चिद्र दोसों को डखता है जिसके कारण उसमें जगत में बंदनिय या स्प्राप्त होता है मुद मंगल में संत समाजू जो जग जग में तीरत राजू राम भगती जहें सुरसरी धारा सरसई ब्राम बिचारी प्रिसारा संतों का समाज आनन्द में और करल्यान में है जो जगत में चलता प्रता तीरत राज प्रियाग है बगतों उस संत समाज रूपी प्रियाग राज में राम भगती रूपी गंगाजी की धारा और ब्रहम चार का प्रचार सरस्वती जी है बुली सरस्पती माता कीजा बेद विसेद में कल मल हरनी कराम कता रव वंदन बरनी हर हर कता बिराज ती बैनी सुना तेसा कल मुद मंगल दैनी बिदी और निसेद यह करो और यह ने करो रूपी करमों की कता कल युक के पापों को हरने वाली सूर्यत्मा या मना जी है वक्तों और भगवान बिस्मू और संकरजी की कताएं तिर्वेनी रूप से सुसोवित हैं जो सुनते ही सब आनन्द और कल्यानों को देने वाली हैं बटू विश्वास अचलने जी धर्मा तीरा तिरा जी समाज सुकर्मा सवही सुलव सब दिन सब देशा सेवत साधर समन कलेशा उस संत समाज रूपी प्रियाग में अपने धर्म में जो अटल विश्वास है वह अक्षय वठ है और सुब करम ही उस तीरतरा समाज का परीकर है वह संत समाज रूपी प्रियाग राज सब देशों में सब समय सबी को सैजी में प्राप्त हो सकता है वक्तों और आदर कुरुवक सीवन करने से कलोशों का नश्ट करने वाला है अकत अलोकिक तीरत रावु देही साद फल प्रगट प्रवावु वह तीरत राज अलोकिक और अकत्निय है एवतंत काल फल देने वाला है उसका प्रवाव प्रत्यक्ष है वगतों सुने समझजई जनमदत मन जई अते अनुराग लही चारे फले अक्षत तन साद समाज प्रियाग रामा लही चारे फले अक्षत तन साद साम प्रियाग जो मनुस्य इस संत समाज रूपी तीरत राज का प्रवाव प्रिस्त्रमन से सुनते हैं और समझते हैं और फिर अतेंत प्रैम पूरवक इसमें गोति लगाते हैं वह इस सरीर के रहते ही धरम अर्थ काम मोक्ष और चारोपाल पा जाते हैं मन्जल फल पेके ततकाला काके हुई पिक बकव मराला सुने आज रज करे जन कोई सत्य संगती महिमान नहीं गोई इस तीरत राज में सिनान का फल ततकाल ऐसा देखने में आता है कि कोई कोईल बन जाते हैं झाल जाते हैं